राधे राधे, जय श्री कृष्णा। भाई, दिवाली आ रही है और सब लोग मिठाइयों की तैयारी करें तो मैंने भी बहुत ही इतनी लाजवाब मिठाई बना के तैयार की है, वो भी अपने घर में रखे हुए सामानों से। तो बस आज हम उसी वाली मिठाई को मैं शेयर करने वाली हूँ। ये मेरे पास है ना डेढ़ सौ ग्राम गेहूँ का आटा है, तो ये तो सबके घर में ही होता है। इसमें मैंने दो चम्मच भर के इसमें डाला था ये देसी घी। इसमें मोइन के लिए देसी घी होना ज़रूरी होता है। अब इसका जो डो लगा रही हूँ ना मैं, वो पानी से नहीं लगाना है, हमें दूध से लगाना है। तो बस इससे ना, और ये ना गर्म नहीं है, एकदम जो फ्रिज का निकला हुआ होता है बस वही है। तो इससे मैं, हम मैंने जो पूड़ियों का आटा लगाते हैं उसे थोड़ा टाइट लगाना है। तो इसका ना एकदम सख्त डो तैयार कर लें, क्योंकि मुझे पूड़ी बनानी नहीं है, रोटी बनानी नहीं है, तो इसका सॉफ्ट लगाऊँ। तो बस लोई तोड़ लेते हैं और इन लोइयों को इस तरह टेढ़ा मेढ़ा करके ना दबा देते हैं। बस इसी तरह बनाते हैं, जो मठरी बनाते हैं ना, बस वैसे ही हम है ना इन्हें तैयार कर लेते हैं दबा दबा के। और मैंने क्या किया है, साइड में कढ़ाई में घी चढ़ाने रख दिया है। आप चाहे तो इसको ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन है ना मिठाइयाँ तो देसी घी में ही अच्छी लगती हैं। तो आप है ना इन्हें देसी घी में बनाए वो ज़्यादा अच्छा है। और घी, घी को अच्छा सा गर्म करने के बाद गैस के फ्लेम को आप कम कर दें, इनको टच नहीं करें, क्योंकि ये अपने आप सिक सिक के ऊपर की साइड आ जाती हैं। और इसको ना चिमटे से अच्छे से अलट पलट देते हैं। सिक गई हैं तो मैंने इनको बाहर भी निकाल लिया है। थोड़ी मध्य आंच में बहुत खस्ता सिकती हैं। अब इनके ना हम टुकड़े से कर लेंगे, लेकिन इनको ना ठंडा करने के बाद ही करना है। अब इसको ना मैं मिक्सर जार में पीस लूँगी। आप चाहो तो इसको ना खलबट्टे में भी कूट सकते हैं, तो खलबट्टा आता है ना उसमें। तो बस इनको ना मैंने फटाफट से मिक्सर में पीस लिया है। तो इनका एकदम पाउडर तो बनता ही नहीं है, बस इसका ना हमें बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है। और ये बहुत अच्छा सा पिस गया है। तो ये मैंने पैन चढ़ाया है, पैन में ना एक कप भर के डाला है शक्कर, अब ये आधा कप। तो बस इसमें ना मैंने डेढ़ कटोरी शक्कर का यूज़ किया है। इसमें थोड़ा सा डालेंगे पानी, क्योंकि इसकी तैयार करनी है हमें चाशनी। तो इसको ना बराबर चलाते जाएंगे और चाशनी को ना हमें एक तार वाली बनानी है। तो चेक करते हैं चाशनी को। हाँ, ये गाढ़ी हो गई है, यानी ये चाशनी बहुत अच्छी पक गई है। तो बस अब इसमें हम डाल देंगे ये पाउडर जो हमने बना के तैयार किया था। अब इसको बराबर चलाते रहेंगे। इसको मैं ना चाशनी में अच्छे से मिला दूंगी और इसको ना इसमें थोड़ा सा भूनना भी है ताकि ये चाशनी से कड़क हो जाए। और ये दूसरा बर्तन लिया, इसमें मैंने घी लगा दिया था ताकि ये चिपकेगा नहीं। तो इसका पूरा मटेरियल मैं ना इस दूसरे बर्तन में डाल दूंगी। आप इसको थाली में या किसी ऐसे गहरे बर्तन में रखें ताकि जो हम इसकी बर्फ़ी जो कटेगी ना वो एकदम उसमें डिज़ाइन में आ जाएगी। इसको दबा देती है। थोड़ा सा ऊपर से डाल देंगे हम मेवा, जो आपके पास कुछ भी ड्राई फ्रूट हो या ना भी हो वो भी चलेगा, लेकिन ड्राई फ्रूट से ही अच्छा लगता है। और इसको ना अच्छे से दबा दें ताकि ना बादाम और जो पिस्ते ना अच्छे से दब जाएँ। इनको है ना मैं दो घंटे के लिए इसी प्लेटफॉर्म पर ऐसे ही छोड़ दूँगी ताकि ये सेट हो जाए। इस वाली मिठाई को आप बिल्कुल भी फ्रिज में नहीं रखें, क्योंकि अगर ये फ्रिज में पहुँच जाएगी ना तो इसमें नमी आ जाएगी तो आपकी बर्फ़ी है ना बिल्कुल भी जम के तैयार नहीं होगी और हल्का सा पानी निकलने लगेगा। इसीलिए आप इसको ना फ्रिज में बिल्कुल नहीं रखें, यहाँ ही रख दें क्योंकि ये इस टाइम मौसम भी अच्छा है। आप इसको ना यहीं पे ही रख दो, ये ना दो से तीन घंटे में बराबर से सेट हो जाएगी। तो बस मैंने तो इसको किचन में यहीं पे छोड़ दिया है, तो ये अच्छे से सेट हो गई है। आप देख पा रहे हो ये इसके ना पीसेस निकालेंगे हम, और अगर बहुत सख्त हो गई ना तो आप पीस नहीं निकाल पाएँगे, इसीलिए ना हल्के से सॉफ्ट सी रहती है उसी में आप इनका पीस निकाल दोगे ना तो ये बहुत अच्छे से कट जाती है। तो बस ये मैं इनके पीस काट लेती हूँ। आप है ना इनको थोड़ा पतला बिल्कुल नहीं करें, बर्फियाँ तो क्या है थोड़ी मोटी मोटी अच्छी लगती हैं। और भाई आपको ना ये वीडियो पसंद आए दिवाली की स्पेशल मिठाई घर में रखे हुए सामानों से, तो आप प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना। और मेरे चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन घंटे को प्रेस करना, तो आने वाला नया वीडियो आपके पास तुरंत आएगा। आएगा ना, घंटी तो बजाना तभी तो आएगा। तो बस इन पीसों को मैं बाहर निकाल लेती हूँ। ये बहुत ही स्वादिष्ट और ना कुछ खर्च में ये दीपावली पे आप इस मिठाई को बनाओगे तो आप बहुत ही तारीफ पाओगे। और ये मिठाई बहुत जल्दी बन जाती है और एकदम हेल्दी भी है, ना तो कोई मेवा ना मिल्क पाउडर, सिर्फ घर में रखे हुए गेहूं के आटे से इतनी शानदार मिठाई की कोई कह नहीं सकता है कि ये गेहूं के आटे से बनी है। तो है ना ये मज़ेदार बर्फ़ी, कब बना रही हैं मुझे भी बताना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसी बनी है। तो आपको ये मेरी मिठाई पसंद आए आज का वीडियो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करना और आप इसको अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर बांटना। और नए दिवाली पे आपके घर में मेहमान आए ना उनको ज़रूर खिलाना, आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।